Good evening all of you, मैं त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में। जैसा कि आपको पता है आपका सिलेबस पैटर्न चेंज हो चुका है, यानी कि आपका एग्जाम पैटर्न चेंज हो गया है। पहले आपका बहुविकल्पीय यानी कि ऑब्जेक्टिव पेपर होता था और अब आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपको कितने पेजेस हर एक क्वेश्चन को करना है, कितने कितने मार्क्स का होगा और कितने कितने शब्दों में आपको लिखना है और साथ साथ में ये कितने पेजेस का आपका कॉपी होगा ये भी आपको पता होना चाहिए। इस समय आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर में कितने पेजेस लिखने हैं ये पता होगा तो इससे आपके नंबर अच्छे मिल सकते हैं। आपका कॉपी होगा थर्टी टू पेजेस का, ये आपको पता होगा। फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर दोनों तीनों दोनों सेमेस्टर का आपका ऑब्जेक्टिव ना होके डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। हम पेपर की बात कर लें तो पेपर आपका तीन घंटे होगा, तीन घंटे का होगा और साथ साथ में इसका मार्क्स सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा। ये रिटर्न पेपर होगा। आप लोग को इसमें तीन खंड दिए जाएंगे और इसमें से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। पहला क्वेश्चन आपका यानी कि पहला ए क्वेश्चन होगा जो कि आपका टिप्पणी से संबंधित है। मैं इसको लिख देती हूँ। पहले तो आपको मैं बता दूँ कि ये आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये आपका जो मार्क्स है आपका जो तीन घंटे का है और मार्क्स सेवेंटी फाइव मार्क्स का है, ठीक है। इसके बाद से आपका पहला क्वेश्चन जो होगा, पहला क्वेश्चन आपका टिप्पणी होगा, टिप्पणी होगा। टिप्पणी में आपके A B C D E यानी कि पांच क्वेश्चन होंगे। ये सब के सब आपको कंपलसरी है, यानी कि पांचों के पांचों ऑप्शन आपके जितने भी पांचों आपके टिप्पणी हैं उसको आपको लिखना होगा। ये कंपलसरी है, कंपलसरी करना है, यानी इन पांचों को आपको करना ही करना है। उसके बाद से क्वेश्चन टू है जिसमें आपका एनी टू लॉन्ग क्वेश्चन होगा, एनी टू लॉन्ग क्वेश्चन। इसमें आपके चार क्वेश्चन होंगे, जैसे ये आपके वन क्वेश्चन हुआ, इसके बाद से टू थ्री फोर फाइव, ये चार क्वेश्चन हो गए और इसमें से एनी टू क्वेश्चन, यानी आपको अगर टू आ रहा है या फोर आ रहा है, इन दोनों को क्वेश्चन को आप करेंगे। इसमें से आप चारों क्वेश्चन में जो दो क्वेश्चन आपको आते होंगे उसी क्वेश्चन को आप करेंगे। ये लॉन्ग क्वेश्चन है। इसके बाद से क्वेश्चन थ्री बनेगा जो आपका क्या होगा, शॉर्ट आंसर होगा, ठीक है ना। Short answer, short answer any two है, ठीक है ना, ये भी एनी टू है। इसमें आपका होगा जैसे सिक्स सेवन एट नाइन, ये हुए पाँच, ये सिक्स सेवन एट नाइन। अब इसमें भी आपके दो पार्ट होंगे, ए बी ए बी, ऐसे सेवन का भी ए बी, ऐसे ही एट का भी होगा आपका ए बी, और नाइन का भी होगा ए और बी। अब इसमें से आपको दो क्वेश्चन करने हैं, तो दो क्वेश्चन में आपका जैसे आपको सिक्स्थ क्वेश्चन आता है और एट्थ क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो आपको इन दोनों पार्ट्स को करना है। ऐसा नहीं है कि इसका ए कर दिया इसका बी कर दिया, नहीं, आप सिक्स का ही ए और बी दोनों करेंगे, एक क्वेश्चन कंप्लीट होगा। और दूसरा क्वेश्चन का भी अगर एट आ रहा है आपको तो एट का भी ए और बी दोनों करेंगे, तब जाके ये दोनों क्वेश्चन कंप्लीट होंगे, ठीक है। यानी कि आपको सिक्स सेवन एट चार क्वेश्चन होंगे और चारों क्वेश्चन के दो दो पार्ट्स होंगे। आपका एक क्वेश्चन जैसे सिक्स का ए और बी है, इन दोनों क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना होगा, तब जाके एक क्वेश्चन कंप्लीट होगा। अब हम देख लेते हैं ये कितने कितने मार्क्स का होगा, ठीक है। टिप्पणी जो होता है वो आपका तीन तीन मार्क्स का होता है, थ्री मार्क्स ईच, ठीक है, तीन तीन मार्क्स का होता है, ठीक है। अब ये तीन तीन मार्क्स का है, यानी कि ये थ्री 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 थ्री, यानी ये आपका पूरा टोटल कितना है, पंद्रह मार्क्स का हो जाएगा। अब इसको लिखना कितना है ये आपको पता होना चाहिए। ये आपको एक से एक से डेढ़ पेज, ठीक है ना, एक से डेढ़ पेज आपको लिखना होगा, ठीक है। कितने वर्ड्स में होगा, तो 200 टू 250 वर्ड्स होना चाहिए, 250 वर्ड्स होने चाहिए, इतने शब्द होने चाहिए, 200 से 250 शब्द होने चाहिए, एक से डेढ़ पेज उसका होना चाहिए, ठीक है ना, एक से डेढ़ पेज, ठीक है ना, ये आपका होना का। फिर उसके बाद से एनी टू क्वेश्चन, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, ये आपके हर एक क्वेश्चन आपका 15 मार्क्स ईच होगा, 15 मार्क्स ईच होगा, यानी हर एक क्वेश्चन आपका 15 मार्क्स का होगा, ठीक है। अब इनको कितने मार्क्स का यानी कितने पेजेस का होगा, ये आपका पाँच से छः पेजेस में आपको लिखना होगा, ठीक है। और ये कितने वर्ड्स में होगा, तो ये 1200 से 1400 वर्ड, यानी कि 1200 टू 1400 वर्ड्स में होगा, ठीक है। ये भी ध्यान रखना है। पाँच से छः पेजेस आपको लिखने हैं, पेजेस पन्ना, और फिर इसका से 1200 से 1400 वर्ड्स में इसको कंप्लीट करना है। हर एक क्वेश्चन आपका ट्वेल्व फिफ्टीन मार्क्स ईच होगा, ठीक है। हर एक क्वेश्चन, इसमें से दो क्वेश्चन आपको करना है, यानी कि थर्टी मार्क्स का हो गया, ये फिफ्टीन मार्क्स का और ये थर्टी मार्क्स का। इसके बाद से हम आते हैं शॉर्ट एनी टू क्वेश्चन में। शॉर्ट एनी भी आपका कितने मार्क्स का होगा, ये आपका मैं बता रही हूँ। इसमें आपका तीन से चार, यानी कि तीन से चार पेज लिखना है आपको, तीन से चार पेजेस में लिखना है, ठीक है। और इसके वर्ड्स कितने होंगे, 600 से 700 वर्ड, 600 से 700 वर्ड्स होने चाहिए, ये भी ध्यान रखेंगे। तीन से चार पेज लिखेंगे और अगर लॉन्ग क्वेश्चन है तो पाँच से छः पेजेस लिखेंगे, जिसमें अगर 1200 से 1400 वर्ड्स होंगे, जबकि आपके शॉर्ट आंसर में आपके 600 से 700 वर्ड्स होंगे। आपके जो आपके कंपलसरी है, जो कि आपकी टिप्पणी है, वो आपका 200 से 250 वर्ड यानी एक से डेढ़ पेज में इसको कंप्लीट कर लेना। अब आपको देखना है कि इसमें आपका कैसे आप इसको अच्छी तरह प्रेजेंट करेंगे। प्रेजेंट का मतलब है कि इसमें आपको परिभाषा को याद रखना है, साथ साथ आपकी हैंडराइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए। अगर आपकी हैंडराइटिंग थोड़ी बहुत अच्छी है, थोड़ी ख़राब भी है, पर आप कोटेशन उसमें अगर लिखते हैं तो उसका मार्क्स मिलता है, क्योंकि ज़्यादा उनके पास समय नहीं होता है। जो इवैल्यूएशन कर रहे हैं, जो पेपर चेक कर रहे हैं, एक कॉपी के लिए उनको तीन मिनट मिलता है और सौ कॉपी एक दिन में इनको जांचनी होती है, यानी तीन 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 मिनट भी अगर हम देते हैं तो तीन सौ कॉपी तीन सौ मिनट होता आता है, यानी कि आपका पाँच घंटे में आपको सौ कॉपी जांचनी है और एक कॉपी तीन मिनट में जच रही है। इसका मतलब आपको सटीक आंसर लिखना है, यानी कि बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखना है, जिसमें आपका कोटेशन मेन मायने रखता है। अगर आप परिभाषा लिखते हैं और अगर कोई चीज़ आपको याद आ जाती है जो आपने पर्टिकुलर बुक से याद की हुई है, उसको लिख देते हो और अंडरलाइन कर देते हैं या फिर ब्लैक से लिख देते हैं तो वो उसका नंबर मिल जाता है। आपको पता है कि इसमें आपको जो कॉपी चेक कर रहा है वो एक एक कॉपी को तीन मिनट में चेक करता है, उसी में उसको एक फ्रंट पेज मिलता है जिसमें बहुत सारा चीज़ें भरनी होती है, नंबर चढ़ाना होता है, ओएमआर शीट भर करनी पड़ती है, तो ये सब समय लगता है। इस वजह से उनके पास ये समय नहीं कि आपको पूरा टोटल आपकी कॉपी पढ़े, और वैसे भी वो बहुत अनुभवी होते हैं, तो आप कोटेशन अगर अच्छी तरह लिख देते हैं, परिभाषा लिख देते हैं तो उसका बेनिफिट मिल जाएगा आपको, आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। तो ये आपने देख लिया, तीन घंटे का पेपर है, सेवेंटी फाइव मार्क्स है, साथ साथ में टिप्पणी आपकी पाँच आएगी जो कि थ्री मार्क्स ईच होगा। इसमें से आपको एक से डेढ़ पेज में लिखना है और 200 से 250 वर्ड्स होने चाहिए। दूसरा आपका लॉन्ग क्वेश्चन है जो कि आपका 15 मार्क्स ईच होगा, चार क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको दो क्वेश्चन करने होंगे, ये भी आपके पाँच से छः पेजेस में कंप्लीट करना होगा और 1200 से 1400 वर्ड्स होने चाहिए। लास्ट में आपका शॉर्ट आंसर में ये आपका चार क्वेश्चन होंगे जिसमें हर क्वेश्चन का दो पार्ट होगा। आपको एक क्वेश्चन टच करना है तो दोनों पार्ट उसके कंप्लीट करने हैं, तब तो जाके आपके दो क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इसके बाद से इसमें तीन से चार पेजेस लिखने हैं और 600 से 700 वर्ड्स होंगे। कॉपी आपको 32 पेजेस यानी कि 32 पेजेस की आपको कॉपी मिलेगी, उसी हिसाब से आपको लिखना है। MCQ नहीं है, डिस्क्रिप्टिव है, रिटर्न है, आपको बहुत अच्छी तरह लिखना है। हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है तब लिखना है। साथ साथ में आपको मैं बता दूं, इसमें से बहुत सारी चीज़ें मैंने पढ़ा चुकी हूँ, जैसे आपका अभिक्रमित अनुदेशन है, ग्लेशियर है, आपका ब्लूम टेक्सोनॉमी है, फिर आपका फ्लेंडर का इंटरेक्शन है, कम्युनिकेशन है, फिर एक टीचिंग एक शिक्षण प्रक्रिया है, ये भी है, लेवल्स ऑफ टीचिंग है। ये सब चीज़ें, सब टॉपिक्स आपकी बुक से रिलेटेड हैं और ये आप देख सकते हैं। आपको एक एक पॉइंट आपको मिल जाएगा, आप उसको लिख भी सकते हैं। मैंने थ्योरेटिकल बिल्कुल पढ़ाया हुआ है, आप एक बार उसको देख लेंगे। ऑब्जेक्टिव आप पढ़ चुके हैं, एक बार लेसन पढ़ चुके हैं, दे चुके हैं क्लास में भी।
अब इसके बाद से अब आप लोग क्या करेंगे, डिस्क्रिप्टिव देंगे। तो इसमें आपको क्या करना है, ध्यान से पढ़ना है, कोटेशन को याद रखना है और सिस्टमेटिक लिखना है। अगर कोई क्वेश्चन आता है जो पहले पूछा है उसका पहले परिभाषा आपको याद होनी चाहिए। चार से पांच परिभाषा लिखने के बाद से उसका संक्षिप्त विवरण लिखना है। उसके बाद से जो क्वेश्चन में पूछा है, जैसे लिखा है कि आपका संप्रेषण क्या है, तो संप्रेषण के बारे में लिखना है, संप्रेषण की प्रक्रिया बताइए और उसकी विशेषताएं बताइए। तो आपको क्या करना है, पहले संप्रेषण के बारे में दो तीन परिभाषा लिखनी है, संप्रेषण के बारे में बताना है, यानी थोड़ा सा शॉर्ट आंसर उसका लिखना है। उसके बाद से संप्रेषण के प्रोसेस को बताना, उसका डायग्राम भी शो करना है। डायग्राम शो करना है यानी कि आपका सेंडर से फीडबैक तक जाएगा, तो आपको पूरा डायग्राम शो करोगे। उसके बाद से आप उसकी प्रकृति लिखेंगे, फिर विशेषताएं, जैसे आपका क्वेश्चन पूछा है वैसे आप इसको करेंगे। पर कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसकी अगर परिभाषा आपको याद है तो उसको आप लिख लीजिए, जिससे आपके नंबर अच्छे मिल जाएंगे। ठीक है, एक चीज़ और आप ध्यान रखेंगे, जैसे हर एक क्वेश्चन पे जैसे आपका कितना है 180 मिनट्स होगा, यानी कि आपका 75 मार्क्स का पेपर तीन घंटा यानी 180 मिनट्स आपके पास है। उसमें से आपको हर एक क्वेश्चन, जैसे अगर मैंने पहला क्वेश्चन टच किया पाँच टिप्पणी है, तो उसमें मैक्सिमम आप 35 मिनट्स लगाइए। उससे ज़्यादा मिनट अगर आप लगाते हैं तो और क्वेश्चन छूटने की वो हो जाती है। तो इसलिए क्या करना है, आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव में एक ही बेनिफिट है कि अगर आप थोड़ा सा भी लिखते हैं तो उसका मार्क्स मिलता है। यानी अगर आपने पहला क्वेश्चन टच किया है तो 35 मिनट्स में उसको कंप्लीट कर लीजिए। दूसरा क्वेश्चन टच किया लॉन्ग क्वेश्चन, उसको भी आप 35 मिनट्स में कर लीजिए। छः से सात मिनट आप मान लीजिए आप पेपर फिल करते हैं, जो नाम वगैरह लिखाया जाता है, इंप्रेशन लगता है, वो समय टाइम लगता है छः मिनट पर। और जब अगर आप कोई भी क्वेश्चन टच करें उसको 35 मिनट्स दे रहे हैं, यानी पहला क्वेश्चन में पाँच टिप्पणी, यानी इन पांचों को आप 35 मिनट्स में कर लेते हैं, तब आप यहाँ पर भी टाइम मैनेज कर लेंगे और हर एक क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो पाएगा। अगर यहाँ पर आपका थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है या पचास मिनट लग गया, तो यहाँ पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन या फिर आपका ये इस ये वाला क्वेश्चन छः छः सौ से सात सौ वर्ड्स वाला क्वेश्चन भी छूट सकता है। तो कोई भी क्वेश्चन छूटे ना, इसके लिए आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। जब आप पेपर देने जाए तो ऐसा आप लोग दो तीन क्वेश्चन ऐसा पेपर बना भी के करने की कोशिश कीजिए कि आप लोग कैसे कंप्लीट कर पाते हैं, तीन घंटे पेपर कंप्लीट कर भी पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। थोड़ा सा प्रैक्टिस करके जाइएगा, क्योंकि आप बहुत दिन हो गया आप डिस्क्रिप्टिव पेपर नहीं दे पाए हैं, आप लोग ऑब्जेक्टिव पेपर दे रहे हैं, तो आप लोग बस टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। यानी एक क्वेश्चन पे आपको थर्टी फाइव मिनट्स लगाना है ताकि आपका हर एक क्वेश्चन कंप्लीट हो पाए। मैं आशा करती हूँ कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। साथ साथ में ये भी जो मैंने पढ़ाया है, जैसे ब्लूम टैक्सोनॉमी है, ग्लेशियर है, कम्युनिकेशन है, फिर फ्लेंडर इंटरेक्शन है, फिर आपका ग्लेशियर का जो पार्ट है यानी उसके स्टेप्स हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, ये क्वेश्चन आपको आते ही आते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप लोग करेंगे। साथ साथ मैंने कैश क्वेश्चन पेपर भी दिया है, आप डिस्क्रिप्टिव में देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, उसमें आपको मिल जाएगा गेस क्वेश्चन। हर एक पेपर यानी कि आपका कंपलसरी जो पेपर है उसमें से आपके कौन कौन से कंपलसरी पेपर हैं, साथ साथ से पेडागॉजी सब्जेक्ट के भी आपको मैंने गेस्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं, वो भी आपको डिस्क्रिप्टिव में दिख जाएगा, यानी डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। साथ साथ में आपको आई कार्ड में भी शो करेगा, आप उसमें देख लीजिए। हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। जो क्वेश्चन न समझ में आए आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं कि मैम बता दीजिएगा। उसके बाद से अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आपने कभी पढ़ा ना हो तो भी मैं उसको पढ़ाने की कोशिश करूँगी। आप लोग कोशिश कीजिएगा कि हर एक क्वेश्चन को आप लोग टच करके जाइएगा। ये आप मेरा फ़ोन नंबर नोट कर सकते हैं, आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं अगर फ़ोन पर्सनली करना है तो nine four five two one six one double zero one. मैं फिर से रिवाइज़ कर दे रही हूँ, nine four five two one six one double zero one. ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप लोग को जो भी दिक्कत आए बीएड से संबंधित आप मुझसे पूछ सकते हैं, इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अगर मेरा प्रयास अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।